आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Good morning students. तो आज का हमारा क्वेश्चन क्या है, is the biogas combustion reactionendothermic और exothermic? तो हमें बताना है जब हम biogas का कंबशन रिएक्शन करवाते हैं तो वो endothermic बनता है या वो exothermic बनता है। Endothermic का मतलब जो चीज़ हीट लेके बने, जिसमें हीट का रिक्वायरमेंट हो, हमें हीट प्रोवाइड करनी पड़े, और exothermic जिसमें हीट प्रोड्यूस होती है। तो अब देखो biogas में जनरली, जनरली biogas का जो मेन कंपोनेंट होता है वो होता है मीथेन, ठीक है। और भी कंपोनेंट्स होते हैं अगेन, लेकिन मेन कंपोनेंट होता है मीथेन। अब मीथेन का अगर मैं कंबशन रिएक्शन करता हूँ, यानी कि इसको ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करवाता हूँ, तो हमें पता है कार्बन डाइऑक्साइड का फॉर्मेशन होता है, एच टू ओ का फॉर्मेशन होता है और हीट जनरेट होती है। ये बात ध्यान रखना। अब यार समझो biogas क्या है, अगर आपको कंफ्यूजन है कि हीट क्यों ही जनरेट हो रही है, तो biogas एक फ्यूल है। जब भी हम फ्यूल को जलाते हैं तो ऑब्वियसली उसमें से हीट निकलती है, दैट्स द रीजन उसको हम फ्यूल बोल रहे हैं, राइट। एनर्जी प्रोड्यूस कर रहा है वो। तो इसमें केमिकल एनर्जी स्टोर्ड होती है, जिसको अब हम लोग कंबशन करने के बाद हीट एनर्जी में कन्वर्ट कर रहे होते हैं। ओके, इस रिएक्शन में हीट का प्रोडक्शन हो रहा है, हीट बन रही है, इसीलिए मैं इसको बोलूँगा कि ये रिएक्शन exothermic रिएक्शन है। तो हमारे क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा exothermic रिएक्शन। ओके, तो आई होप ये क्वेश्चन आप सबको समझ में आ गया होगा।
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।